जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। ज़माने में वही लोग हम पर उंगली उठाते हैं जिन्हें हमें छूने की औकात नहीं। जी हाँ दोस्तों, बात कर रहे हैं वृश्चिक राशि के 14 मार्च 2024 राशिफल की। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आज आपके लिए शुभ अंक रहेगा दो और शुभ रंग रहेगा येलो यानी कि पीला। आइए अब बात करते हैं डेली राशिफल के बारे में। दोस्तों, आज सूर्य देव मीन राशि में गोचर करने वाले हैं और ये गोचर 14 मार्च को बारह बजकर छियालीस मिनट पर होगा। आइए जानते हैं वृश्चिक राशि के जातकों पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। दोस्तों, करियर को लेकर सूर्य का ये गोचर आपके लिए बहुत ही शुभ साबित होगा। जो लोग विदेश में मॉडलिंग, लॉ, बिजनेस की पढ़ाई कर रहे हैं उनके लिए यह समय बहुत ही अच्छे अवसर लेकर आएगा। युवाओं के लिए यह समय कुछ नया करने का रहेगा। लव लाइफ में मामूली सी दिक्कत आ सकती है। धोखेबाज लोगों से सावधान रहें, नहीं तो बड़े नुकसान आपको उठाने पड़ सकते हैं। लाइफ स्टाइल को ठीक रखें, नहीं तो डॉक्टर के पास भी जाना पड़ सकता है। आज का दिन आपके लिए किसी भी काम को जल्दबाजी में करने से बचने के लिए रहेगा, नहीं तो उसमें आपसे कोई गड़बड़ी हो सकती है जो आपको बाद में नुकसान दे सकती है। सामाजिक क्षेत्रों से जुड़े हैं तो उनके जन समर्थन में इजाफा होगा और आपकी धार्मिक कार्यों के प्रति आस्था बढ़ेगी, लेकिन आपको परिवार में किसी सदस्य के स्वास्थ्य की चिंता सता सकती है। आपकी अपनी माताजी से किसी बात को लेकर खटपट भी हो सकती है, जिसके बाद वो आपसे नाराज़ हो सकते हैं। प्रेम जीवन में आज कोई खुशखबरी भी सुनने को मिल सकती है। आज आपके लिए विशेष उपाय रहेगा कि आज आप सूर्यदेव को जल अर्पित करते समय उसमें थोड़ी सी हल्दी डाल लें, आपके लिए बहुत लाभकारी रहेगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कर दें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।